आज हम बनाएंगे मार्केट जैसी एकदम creamy and crunchy ice cream, वो भी बिना मिल्क पाउडर के, बिना मावा के, बिना कस्टर्ड के, बिना किसी फ्लेवर के। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले है ना हम कैरेमलाइज बना लेते हैं कैरेमल। तो इसके लिए चीनी को कैरेमलाइज करते हैं। तो यहाँ ना एक कटोरी, छोटी सी कटोरी से मतलब तीन चार चम्मच चीनी ली है। उसमें पहले थोड़ा सा घी डाल दिया था। घी ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहते तो हटा सकते हैं। और इसको अच्छे से हमें मेल्ट करना है, धीमी आंच पे मेल्ट करना है, नहीं तो ये क्या होता है कि चीनी ना जल जाती है। और इसी तरह से जब तक पूरी जो शुगर के दाने हैं ना इसमें पूरी तरह से मेल्ट नहीं हो जाते तब तक हमें मेल्ट करना है इसी तरह से। तो यहाँ कुछ आप इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं या फिर आप ऐसे भी कैरेमल बना सकते हैं। बस इसको उतार लेंगे गैस से और एक प्लेट में घी लगा करके इसको फैला देंगे, मतलब वो अपने आप से ही फैल जाता है। आप जितना पतला चाहें उसको हाथ से भी फैला सकते हैं। और बस इसको ठंडा होने देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। और इसको अब हम साइड में रख देंगे। अगर आप इसको स्टोर करना चाहते हो तो इसमें ना प्लेट में घी नहीं लगाए और जो कढ़ाई थी ना उसमें भी आप घी नहीं डालें, ऐसे ही बनाएं। और ये जो हमने लिए हैं दो पैकेट, तो ये है icecreamrecipe के पैकेट। ये रेडीमेड आजकल मार्केट में मिलने लगा, आपको कुछ भी नहीं डालना है। ये पचपन रुपये का एक पैकेट मिलता है। तो यहाँ मैं स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का ले रही हूँ। इस पे जो पैकेट है ना इसके आगे का और पीछे का फ़ोटो मैं आपको दे दूँगी, इसमें सब कुछ लिखा हुआ होता है। और इसके अंदर ना ये दो पैकेट निकलते हैं। तो हमें इन दोनों को अच्छे से मिक्स करना है। तो इसमें से जो निकला ना वाइट वाला पार्ट, तो मैंने इसको ना टेस्ट करके देखा कि ये शायद चीनी है, बट ये चीनी नहीं था, ऐसा लग रहा था जैसे रबा था, तो पता नहीं ये क्या था। पर इन दोनों को हमें मिक्स कर लेना है। आपको और भी अलग से इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, मतलब ना ही मिल्क पाउडर डालना है, मलाई क्रीम कुछ भी नहीं। और यहाँ आधा लीटर हमने दूध लिया है, कच्चा दूध है ये। आप उबला हुआ ठंडा दूध भी ले सकते हैं, फुल क्रीम भी ले सकते हैं, और जो लो फैट वाला मिल्क होता है मार्केट वाला वो भी आप ले सकते हैं। कोई सा भी दूध आप इसमें ले सकते हैं। आप नाप के आधा लीटर दूध ले सकते हैं, या फिर आप ज़्यादा बनाना चाहते हो तो आप क्या करें, थोड़ा सा ज़्यादा दूध ले लीजिए, उसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल दीजिए और उसके बाद ये इसकी क्वांटिटी ना काफ़ी बढ़ जाएगी। तो इसको साइड में रखते हैं। और यहाँ लेते हैं हम एक बाउल, और इसमें मैंने ली है ये एक छलनी रखी है, और यहाँ लिए एक कटोरी क्रीम। तो ये फ्रेश क्रीम है जो दूध से निकलता है ना वो, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। बस इसका स्वाद बढ़ाने के लिए आप क्या करें कि जो स्ट्रॉबेरी पाउडर का हमने घोल बनाया ना, बस उसी से आप आइसक्रीम बना सकते हैं। आप इसको पूरी तरह से हटा सकते हैं और कैरेमल को भी पूरी तरह से हटा सकते हैं। और जो कैरेमलाइज है ना उसके उसकी जगह आप क्या यूज़ कर सकते हो वो भी मैं बता दूंगी। और इस मलाई की जगह अगर आप इसका टेस्ट बढ़ाना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा मिल्क पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ जो ऊपर ये मलाई बची है इसको हम हटा देंगे। ये एकदम सॉफ्ट स्मूथ मलाई हमें मिल गई है, मतलब क्रीम जैसा बन गया है। और अब इसको ना हमें थोड़ा सा फेंट लेंगे और हम इसको रख देंगे फ्रिज में। इसमें चीनी वगैरह कुछ भी नहीं डालनी है। और यहाँ जो हमने पेस्ट बना के घोल बना के रखा है इसको थोड़ा मिक्स करेंगे। दस से पंद्रह मिनट हो गया इसको, इसमें और थोड़ा सा हम दूध ऐड कर देंगे। तो टोटल मिला के आधा लीटर दूध लेना है आपको। और यहाँ कढ़ाई रखी है गैस पे गर्म होने के लिए। इसमें दो बूंद थोड़ा सा मतलब दो चम्मच पानी डाल दिया था ताकि ये हमारा जो घोल है ना वो कढ़ाई में चिपके नहीं। और अब इसको हमें पकाना है। तो उससे पहले हम इसमें थोड़ा सा दूध बचा था उसमें वो डाल देंगे और इसमें हम चीनी भी डाल देंगे। तो चीनी जितना आप दूध में मिठास डालते हो उस हिसाब से डाल दीजिए। और मैंने ना क्रीम में भी मलाई मतलब जो मलाई से क्रीम बनाई ना उसमें भी चीनी नहीं डाली, तो मैं थोड़ा सा ज़्यादा डाला है, मतलब हाफ तिहाई कप डाला है मैंने। अब मुझे क्रीम में चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो बस इसको पकाते जाएंगे और ये गाढ़ा होता जाएगा। तो देखिए इसमें एक बॉयल आ गया है। और सारा जो भी जैसे बनाना है वो पैकेट पे लिखा होता है, मैं आपको वो लास्ट में डाल दूंगी, आप पढ़ सकते हैं स्क्रीनशॉट लेके या वीडियो को पॉज करके। तो यहाँ देखिए अच्छे से बॉयल आ गया था। उसके बाद दो तीन मिनट के लिए हमने पकाया और इसको ना एक बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से हो जाती है। और इसको है ना अब हमें फ्रीज़र में रख देना है एक घंटे के लिए, ताकि थोड़ा सा ठंडा हो जाए और थोड़ा सा गाढ़ा भी हो जाए।
और एक घंटे बाद देखिए ये ना अच्छे से गाढ़ा हो गया है, मतलब थोड़ा सा, और एकदम ठंडा ठंडा हो गया है। और अब इसमें जो हमने मलाई से क्रीम बना के रखी थी ना उसको डाल देंगे। देखिए ये फ्रिज में रखी थी तो थोड़ी सी है ना कड़क हो गई है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम इसको अच्छे से फेंट लेंगे। आप चाहें तो उसी बाउल में थोड़ा सा फेंट के भी डाल सकते हैं। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैं ना यहाँ पर ना बीटर का यूज़ करूँगी। तो आप अगर आपके पास बीटर नहीं है तो आप क्या करें, मिक्सर जार में डाल करके इसको एक मिनट के लिए अच्छे से चला लीजिए, जब तक कि इसकी क्वांटिटी डबल नहीं हो जाती। अभी जो क्वांटिटी थी हमारे आइसक्रीम बेस की उससे ही ना क्वांटिटी डबल हो जाएगी, इतना हमें इसको बीट करना है। तो देखिए ये एकदम स्मूथ हो गई है, हल्की हो गई है, लाइट हो गई है वजन में। और एकदम सा ना जो मार्केट जैसी मार्केट की आइसक्रीम में जो एकदम स्पंजनेस होता है, स्मूथनेस, वैसा कुछ हो गया है ये। और इसको मैंने दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। मिक्सर जार में भी सेम इसी तरह से ये हो जाएगी, तो आप चिंता ना करें कि मशीन से ही ऐसा होगा, नहीं भाई ऐसा कुछ भी नहीं है। जो कैरेमल बना के रखा था उसको ना हमने ऐसे तोड़ के रख लिया था।
और अब ना इसके ऊपर हम इसको डाल देंगे इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा। आप इसकी जगह ना ड्राई फ्रूट्स कट करके डाल सकते हैं, पिस्ता, बादाम, काजू, जो भी आपको पसंद है। और नहीं तो आप ऐसे भी इसको सेट कर सकते हैं। बस इससे जो है ना एकदम टेस्ट क्रंची आता है। और यहाँ मैंने एल्यूमिनियम फॉइल लिया है, तो इसको एकदम बराबर कर लेंगे और अच्छे से सेट कर देंगे। यहाँ मैंने एक रस्सी ली है, तो इसको बांध देते हैं। अगर आपके पास ना कोई आइसक्रीम जमाने के लिए एयर टाइट कंटेनर है तो आप उसमें जमा सकते हैं। मेरे पास कोई कंटेनर नहीं है तो ये मैं जुगाड़ कर रही हूँ। अब इसको हम चार से पाँच घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं। जो रस्सी बांधी ना इसकी जगह ना आप रबड़ भी लगा सकते हैं। तो आपको जो जिस चीज़ से सहूलियत हो, जो आपके पास अवेलेबल हो, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए कितने अच्छे से ये जम के तैयार हो गई है। और देखिए एकदम स्मूथ और क्रंची आइसक्रीम बनी है हमारी। खाने में तो इसका जवाब ही नहीं है। इतना टेस्टी आइसक्रीम है कि आप मार्केट से लाना ही भूल जाएंगे। बस एक बार बहुत सारी बना के रख लीजिए फ्रीज़र में, और जब भी मन करे, बच्चे जिद करे तो आप उनको दे सकते हैं। और मेरे पास जो आइसक्रीम निकालते हैं ना आइसक्रीम, इसको वो नहीं है, तो इस तरह की आप चम्मच से बस ऐसे चलाते जाए और ये एकदम गोला सा बन जाता है। इसी तरीके से अगर आपके पास है आइसक्रीम स्कूप तो आप उसका यूज़ करिए। तो यहाँ देखिए मैंने ना तीन बॉल बना लिए हैं। इस पर थोड़ा सा कैरेमल डाल देंगे, और अगर आपके पास अगेन अगर ड्राई फ्रूट्स है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ देखिए मैं खा के बताती हूँ, मतलब ऐसा लग रहा था कि पूरा खा लेती हूँ उसके बाद मैं शूट करूँगी, पर नहीं, शूट करना ज़रूरी था क्योंकि ये पिघल जाती है। तो बहुत टेस्टी बनी है। तो कौन कौन इस वीडियो को ट्राई करने, सॉरी वीडियो को क्या रेसिपी को ट्राई करने वाले हैं, मुझे कमेंट करके बताएं। और इस इस तरह की छोटी छोटी डिब्बियाँ जो आती है ना रेडीमेड मार्केट में जो आइसक्रीम लाते हैं ना, तो उससे भी आप इसमें जमा सकते हैं, या फिर जमाने के बाद इस तरह से दीजिए बच्चों को, काफ़ी अच्छा लगेगा। तो बस फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंच सके। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, मतलब घंटी के निशान को। तो यहाँ देखिए मैंने अच्छे से इनको सर्व कर लिया है बच्चों के लिए, मतलब दोनों बच्चों के लिए और एक मेरे लिए, तीन डिब्बे में भर के रख दिया है। जैसे ही बच्चे स्कूल से आएंगे तो हम ठंडी ठंडी आइसक्रीम एंजॉय करने वाले हैं। तो आप कब आइसक्रीम पार्टी कर रहे हो और मुझे कमेंट करके बताइए कि आप आपने ये रेसिपी ट्राई करी तो आपकी कैसी बनी है। तो इसमें ना मैं जो वो दोनों फ़ोटो ऐड कर दूँगी लास्ट में, आप देख लीजिए।